हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे IUPAC nomenclature of carbon and carbon related compounds. Carbon से रिलेटेड जितने Compounds हैं उनका आईयूपीएसी से हम कैसे नेम रखते हैं, सब्स्टिट्यूएंट्स क्या होता है, डिफरेंट फंक्शनल ग्रुप के नाम हम कैसे रखते हैं। इन शॉर्ट हम ट्राई करेंगे कि जितने इंपॉर्टेंट पार्ट्स हैं इसमें उन सभी को हम यहाँ पर डिस्कस कर लें। तो स्टार्ट करेंगे बहुत ही बेसिक चीज़ से कि देखो carbon जो है, carbon का एटॉमिक नंबर होता है सिक्स। अब carbon का एटॉमिक नंबर अगर सिक्स है तो जब आप इसके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को बनाएंगे तो इसके आउटर मोस्ट ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, फोर। तो carbon की जो वैलेंसी होती है वो फोर होती है। क्योंकि इसकी वैलेंसी फोर होती है इसीलिए इसको हम लोग टेट्रावैलेंट बोलते हैं। सीधी सी बात है कि carbon की वैलेंसी फोर होगी। जब आप इसके ब्रांचेज, चैन्स या रिंग शेप स्ट्रक्चर्स में आएंगे तो आपको सिर्फ ये देखना है कि हमारे carbon के साथ चार बॉन्ड जुड़े होने चाहिए, यानी कि इसकी पूरी की पूरी चार वैलेंसी जो है वो कंप्लीट होनी चाहिए। मान लो कि अगर कहीं पे अगर दो बॉन्ड जुड़े हैं तो इसका मतलब कि दो वैलेंस तो आप ऑलरेडी दे चुके हैं इस carbon को भी और इस carbon को भी, तो इसके साथ और दो होगा और इसके साथ भी और दो होगा। मोस्ट आपका देखेंगे क्वेश्चंस में कि आपका हाइड्रोजन होता है इनके साथ, तो पूरे nomenclature में हम ये वैलेंसी कंप्लीट किसके साथ करते जाएंगे, हाइड्रोजन के साथ, क्योंकि ये पूरा सेगमेंट हाइड्रोकार्बन्स में आता है। अब हम स्टार्ट करेंगे बनाना। सबसे पहले आप सीखोगे कि वैलेंसी कैसे कंप्लीट की जाती है, जब ब्रांचेस बनते हैं तो वैलेंसी कैसे कंप्लीट होती है। जैसे मान लो कि यहाँ पे तीन carbon है, तो इस carbon के लिए यहाँ पे दो वैलेंसी हो गई, तो आपको और कितना हाइड्रोजन यहाँ पे ऐड करना होगा, दो, तो इसका टू थ्री फोर, इस carbon की वैलेंसी कंप्लीट हो गई। वैसे ही इसके लिए सोचो, इस carbon की वैलेंसी कितनी है, सिर्फ वन, तो यहाँ पे हम और कितना ऐड करेंगे, थ्री। सिमिलरली इस carbon के लिए भी एक है तो हम कितना ऐड कर देंगे, थ्री। तो इस तरीके से हम ऐड करते हैं और carbon की वैलेंसी को सेटिस्फाई करते हैं। देखो नेमिंग स्टार्ट करने से पहले जो बेसिक चीज़ें हैं ना वो जान लेंगे। बेसिक चीज़ें हैं कि आप जैसे ज्योमेट्री में पॉलिनोमियल जब पढ़ते थे तो आप याद करते थे कि अगर तीन साइड है तो ट्रायंगल है, चार साइड है तो क्वाड्रिलेटरल है, पाँच है तो पेंटागन है। उसी तरीके से carbon के नेम्स को भी आप याद करेंगे जो इसके स्टार्टिंग पार्ट में हम यूज़ करते हैं। अगर हमारे रूट वर्ड्स में, मतलब जो आपका चैन सिस्टम है carbon का, उसमें आप काउंट करेंगे और अगर एक carbon हुआ तो आप स्टार्ट करेंगे उसकी नेमिंग मेथ से, अगर दो carbon है तो एथ से, तीन है तो prop, four but, five pent, six hex, seven hept, eight oct, nine non, ten dec. तो टेन तक सफिशिएंट है जानना, हम इनिशियली इन्हीं से सीखेंगे। तो आपको सबसे पहले carbon को काउंट करना रहता है और इसके बेसिस पे उसका स्टार्टिंग का नेम देना रहता है। ये हमारे तीन ग्रुप्स हैं, एल्केन, एल्कीन, एल्काइन। तो इसमें भी लास्ट के वर्ड्स पे आपको फोकस करना है। ये एन है, A N E N, ये ई एन ई ईन और this is Y N E yne, we have to say yne. इसका जो जनरल फार्मूला होता है, देखो एल्किन्स का होता है C N H two N plus two और एल्किन्स का होता है C N H two N और एल्काइन का होता है C N H two N minus two. Nomenclature में हम सिर्फ देखेंगे कि अगर carbon और carbon के बीच में सिंगल बॉन्ड है तो सिंगल बॉन्ड है तो ये कौन सा है हमारा, एन है। तो जहाँ पे आप देखना कि आपके carbon और carbon के बीच में सिंगल बॉन्ड यूज़ हुआ है वहाँ पे आप क्या यूज़ करोगे, एन। और जहाँ पे carbon और carbon के बीच डबल बॉन्ड है वहाँ आप यूज़ करेंगे ईन। और जहाँ पे carbon और carbon के बीच ट्रिपल बॉन्ड है स्ट्रक्चर में वहाँ आप यूज़ करेंगे आइन। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आप nomenclature में नाम देंगे उन Compounds का। देखो हम ध्यान में रखेंगे एन, इन, आइन और बॉन्ड को, और ये बॉन्ड हमको कहाँ देखना है, carbon और carbon के बीच में। अब हम स्टार्ट करते हैं। देखो मान लो कि ऐसे यहाँ पे हमारा carbon का एक स्ट्रक्चर दे दिया, तो यहाँ पे सिंगल बॉन्ड है, पहले वैलेंसी सेटिस्फाई करेंगे। इस carbon की एक वैलेंसी है तो यहाँ कितना हाइड्रोजन ऐड कर देंगे, थ्री। इस carbon की भी एक वैलेंसी है, यहाँ कितना हाइड्रोजन आप ऐड कर देंगे, थ्री। अब इसका आप नेमिंग कीजिए, तो देखिए पहले आप काउंट कीजिए कि आपका carbon कितना है, दो। तो जहाँ पे दो carbon होता था वहाँ पे आप क्या यूज़ करते थे, एथ। एथ यूज़ कर लिया हमने। अब देखो कि इनके बीच बॉन्ड कौन सा है, सिंगल बॉन्ड है, तो सिंगल बॉन्ड के लिए एन, तो ये क्या हो गया, इथेन। इसी तरीके से समझो, अगर carbon carbon के बीच डबल बॉन्ड है तो फिर वही काम, पहले वैलेंसी सेटिस्फाई करेंगे। इसकी वैलेंसी कितनी हो जाएगी, एच टू, क्योंकि यहाँ पे दो ऑलरेडी है तो सी एच टू। सेम चीज़ इसके लिए सी एच टू। अब इसका जब आप नाम लिखेंगे तो eth for two carbon and just because of double bond we will give ene, so this is ethene. अब हम इसके लिए करते हैं, मान लो carbon carbon के बीच ट्रिपल बॉन्ड है तो वैलेंसी सेटिस्फाई करो, यहाँ पे कितना हाइड्रोजन ऐड करोगे, वन, यहाँ पे वन, यहाँ पे भी दो carbon है, so it will start with eth but we will use yne, so it is ethyne. So ethane, ethene, ethyne. बहुत सिंपल ढंग से आप इसको समझ सकते हैं। आपको सिर्फ देखना है कि carbon carbon के बीच कौन सा बॉन्ड है, सिंगल बॉन्ड, डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड, उसके बेसिस पे आप इसको नाम देंगे एन, ईन और आइन से। और स्टार्टिंग का आप याद कर लेंगे कि वन carbon है तो क्या बोलते हैं, दो carbon है तो क्या बोलते हैं। I hope ये क्लियर है। अब हम आगे समझेंगे। अब देखो naming related to position of the bond. मान लो कि हमारे पास चार carbon है, यहाँ पे डबल बॉन्ड की पोजीशन हो गई, ये आपका एक हो गया। दूसरे में हम क्या करेंगे कि डबल बॉन्ड का पोजीशन को चेंज करके यहाँ पे मिडिल पे रख देंगे। इसमें भी हमारा चार carbon ही है, लेकिन डबल बॉन्ड की पोजीशन जो है वो अलग-अलग हो गई। इसको कैसे नेम देंगे, तो सबसे पहला काम है carbon की वैलेंसी को आप सेटिस्फाई कीजिए। इस carbon में देखिए दो है बॉन्ड, तो आप दो हाइड्रोजन दे देंगे। इस carbon के लिए सोचो दो और एक तीन, कितना देंगे, एक। इसके लिए वन वन टू, तो यहाँ पे कितना देंगे, दो। इसके लिए तीन।
सेटिस्फाई हो गई। अब देखिए नेमिंग करने का तरीका है कि जहाँ से आपका बॉन्ड जो है नज़दीक होता है, क्लोज होता है, आप उस सिस्टम से इसको नंबरिंग करेंगे वन टू थ्री फोर। तो आप नंबरिंग इस साइड से करेंगे, ना कि इस साइड से, क्योंकि आपका डबल बॉन्ड इधर से क्लोज है, तो आप नंबरिंग कीजिए वन टू थ्री फोर। ये आपका रूट वर्ड होता है जो carbon चेन सिस्टम है, इसमें आप काउंट कर लो कि carbon कितना है, तो वन टू थ्री फोर, तो फोर carbon है, तो हम लोग किससे स्टार्ट करते हैं, ब्यूट से, तो लिख देंगे ब्यूट। यहाँ पे जब डबल बॉन्ड है तो हम सिंगल बॉन्ड को प्रेफरेंस नहीं देंगे, हम इसके लेवल से ही इसका नाम रखेंगे डबल बॉन्ड की वजह से। तो जहाँ पे डबल बॉन्ड होता था उसमें क्या हम लोग यूज़ करते थे, ईन, ई एन ई, तो ये हो जाएगा ब्यूट। और अब इसकी पोजीशन को भी हम लिखते हैं, तो देखो ये फर्स्ट पोजीशन पे है ब्यूट वन इन, इसको हम ब्यूटीन भी लिख सकते हैं, ब्यूटीन। वन होने से शो करना कंपलसरी नहीं है, अगर किसी और पोजीशन पे होगा तो आपको यहाँ पे लिखना होगा। अब आप इस पे आइए, इसमें देखिए डबल बॉन्ड का पोजीशन हमने चेंज कर दिया है। अब फिर इसको भी हम नंबरिंग करेंगे, तो इसको चाहे इस साइड से नंबरिंग करो या उधर से करो, हमेशा ये बीच वाले पोजीशन पे ही आएगा। तो पहले वैलेंसी सेटिस्फाई कर देंगे, यहाँ एच थ्री, यहाँ पे एच, यहाँ पे भी एच और यहाँ पे भी एच थ्री। अब नंबरिंग कर दो वन टू थ्री फोर, चार carbon है, तो स्टार्ट किससे करेंगे, ब्यूट। अब पोजीशन पे देखो कि किस पोजीशन पे आपका डबल बॉन्ड है, दूसरे पे, ब्यूट टू इन, ये इसका करेक्ट नाम हो गया ब्यूट टू इन। क्लियर है? इसी तरीके से ट्रिपल बॉन्ड वाले को भी अप करेंगे। जो आपको याद रखना है वो ये है कि नेमिंग करते समय, नंबरिंग करते समय आप ये देखेंगे कि आपका बॉन्ड किधर से क्लोज है, नज़दीक है, उस साइड से आप इसको नंबरिंग करेंगे। जब डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड होता है तो सिंगल वाले बॉन्ड को हम नहीं लेते हैं। इसमें हम देख लेंगे कि carbon कितना है, चार है, पाँच है, उसके अकॉर्डिंग इसका नाम देंगे और पोजीशन दीजिए अपने बॉन्ड का और उस बॉन्ड के लिए जो आप यूज़ करते थे वो लिखेंगे। देंगे कि कुछ फंक्शनल ग्रुप और सब्स्टिट्यूएंट्स के नेमिंग कैसे रखते हैं हम लोग। तो ये कुछ कॉमन सब्स्टिट्यूएंट है हम लोगों का। सी एच थ्री मिलेगा आपको, इसको हम लोग मिथाइल बोलते हैं, C two H five ethyl, C L मिलेगा तो क्लोरो, बी आर मिलेगा तो ब्रोमो, ऐसे आई से आयोडो, एफ से फ्लोरो, ऐसे कुछ है। और ये आपका फंक्शनल ग्रुप है, एल्डिहाइड्स है, कीटोन्स है, कार्बोक्सिलिक एसिड है, एल्कोहल्स है और भी बहुत सारे कुछ फंक्शनल ग्रुप है। तो इसको हम सीखेंगे कि कैसे बोलते हैं। देखो सब्स्टिट्यूएंट्स जब भी ये सब जब भी आपको मिलेगा तो ये आपके रूट चैन में नहीं मिलेगा, मतलब जो आपका carbon का जो मेन कंपाउंड होता है उसमें नहीं मिलेगा, ये आपको इधर उधर मिलेगा, या तो यहाँ ऐड किया होगा या तो इस साइड ऐड कर दिया होगा, ठीक है। तो सब्स्टिट्यूएंट को पहले हम समझेंगे कि सब्स्टिट्यूएंट्स अगर एडेड होता है तो उसका नेम कैसे करते हैं। तो क्वेश्चन है, इसमें आपका ये जो मेन चैन है carbon का, इसमें तीन carbon है और ये हमारा सी एच थ्री यानी कि जो मिथाइल सब्स्टिट्यूएंट है वो नीचे की तरफ है। तो सबसे पहले तो हम इसकी वैलेंसी सेटिस्फाई कर देंगे। इस carbon के लिए देखो एक है बॉन्ड हमारा, तो एक वैलेंसी है तो तीन हम और हाइड्रोजन ऐड कर देंगे। इसके लिए देखो एक दो तीन ऑलरेडी है तो आप एक ऐड कर दीजिए, इस वाले के लिए भी आप तीन ऐड कर दीजिए, तो आपका ये कंप्लीट हो गया कंपाउंड। अब इसका हम नाम देंगे कि इसका नाम कैसे होगा।
तो देखो सबसे पहले carbon मेन चैन में काउंट कर लेंगे, ठीक है। तो हम लोग देखेंगे कि तीन carbon है, तो तीन carbon के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं, prop, P R O P, prop. Bonding क्या है, सिंगल बॉन्ड है तो एन, प्रोपेन। अब देखो अब हम आते हैं अपना सब्स्टिट्यूएंट वाले पार्ट पे। पहले इसकी पोजीशन देखो कि कहाँ पे है, सेकंड पोजीशन पे है, और सब्स्टिट्यूएंट को आप मेन नेम से पहले लिखते हैं, पोजीशन के साथ लिखते हैं। तो आप लिखेंगे टू मिथाइल प्रोपेन, ये इसका नाम हो गया। तो जो रूल्स है वो याद रखोगे कि सब्स्टिट्यूएंट जहाँ से नज़दीक होगा वहाँ से नंबरिंग स्टार्ट करेंगे, ओके, और उसका विथ पोजीशन पहले नाम लिख लेंगे, उसके बाद जो हमने पहले सीखा है कि अपना देख लेंगे carbon कितना है और उसके अकॉर्डिंग उसका नाम लिखेंगे। तो ये हो गया टू मिथाइल प्रोपेन। नेक्स्ट आते हैं, थोड़ा सा इसको बड़ा बनाते हैं, हम इसमें सेवन carbon अज्यूम कर लेते हैं, one two three four five six seven, seven carbon assume कर लिए। और जो सब्स्टिट्यूएंट है हम थर्ड और फोर्थ पोजीशन पे यहाँ पे एक दे देते हैं और एक यहाँ दे देते हैं, यहाँ भी सी एच थ्री और यहाँ भी सी एच थ्री, ठीक है। फटाफट इसको सेटिस्फाई कर देंगे वैलेंसी। इसके लिए हम तीन हाइड्रोजन ऐड करेंगे, इसके लिए दो, इसके लिए एक, यहाँ पे भी आपका एक, यहाँ पे दो, यहाँ भी दो और यहाँ भी तीन। कंप्लीट हो गया हमारा। अब हम इसका नाम रखते हैं। तो देखो जैसे मैंने बताया था कि सब्स्टिट्यूएंट जिधर से नज़दीक है वहाँ से नाम दोगे, तो इधर से नंबरिंग नहीं करोगे, नंबरिंग हम लोग इस साइड से करेंगे। ये one two three four five six seven, तो carbon कितना है हमारा, सेवन। सेवन carbon है, यानी कि हम लोग क्या यूज़ करेंगे बताओ, हेप्ट, हेप्ट। सिंगल बॉन्डिंग है तो एन, हेप्टेन। ये तो कंप्लीट है हमारा, हेप्टेन है। अब आते हैं हम अपने सब्स्टिट्यूएंट वाले पार्ट पे। तो दो सब्स्टिट्यूएंट है, एक है थर्ड पोजीशन पे और एक है फोर्थ पोजीशन पे। तो आप इसको लिखेंगे three four di methyl heptane, ये हो गया आपका इसका कंप्लीट नाम। जैसे कि, अ, टोटल carbon हमारा कितना था, सेवन था, तो उसके लिए हेप्ट सिंगल बॉन्डिंग है, एन आपका पोजीशन थ्री और फोर्थ है, थ्री फोर और दो है, तो आप क्या यूज़ करेंगे, di methyl heptane. Next, aldehyde functional group का हम लोग कैसे nomenclature करेंगे। तो अगर हमको एल्डिहाइड्स का करना है तो सबसे पहले ध्यान देना कि एल्डिहाइड का जो फॉर्मूला है, जो फंक्शनल ग्रुप है, वो कैसे लिखते हैं हम, तो इस तरीके से लिखते हैं। इसमें आपका जो carbon होता है ऑक्सीजन के साथ डबल बॉन्ड से कनेक्ट रहेगा और हाइड्रोजन के साथ सिंगल बॉन्ड से, और ये आपका फ्री बॉन्ड है जो आप, आपके कंपाउंड में कनेक्ट होगा। ये इसका फंक्शनल ग्रुप है। इसको हम शॉर्टकट में लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, सी एच ओ। इसको हम लिख सकते हैं सी एच ओ। तो ये चेक करना कि मेन चेन में सी एच ओ है तो वो हमारा कौन सा फंक्शनल ग्रुप है, एल्डिहाइड्स है। अब इसका जो सफिक्स वर्ड यूज होता है वो होता है ए एल एल। अब इसको समझो कि हम लोग बनाते कैसे। जैसे देखो एक फॉर्मूला है कि C H three C H two और यहाँ पे मैंने इसको ऐड कर दिया, ये हमारा ऐड हो गया, ठीक है। तो आप जब इसमें carbon को काउंट करते हैं तो including this functional group count करते हैं। एल्डिहाइड का फंक्शनल ग्रुप भी आपको इंक्लूड करना है। तो इसको लेके अगर carbon को काउंट करोगे तो देखो वन टू थ्री, तीन carbon है हमारे। तीन carbon के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं, प्रॉप, प्रॉप यूज कर लिए। अब देखो सबके बीच में carbon के बीच में क्या है, सिंगल बॉन्ड है ना, लेकिन यहाँ पे हम लोग हमारा वो रूल अप्लाई नहीं करेंगे। यहाँ पे हम आ जाएंगे फंक्शनल ग्रुप के सफिक्स पे। तो फंक्शनल ग्रुप का सफिक्स ये बोलता है कि आपका ये जो बेसिकली जो इसका ओरिजिनल नेम होना चाहिए था वो प्रोपेन होना चाहिए था। तो इस प्रोपेन का ई आप रिमूव कर देंगे, इस ई को रिमूव करेंगे और इन प्लेस ऑफ ई आप क्या ऐड कर दोगे, ए एल। समझो इस बात को कि इसका ये सिंगल बॉन्ड है, carbon के बीच में सिंगल बॉन्ड है। Total carbon including the functional group कितना था, तीन। तीन carbon के लिए हम लोग प्रोपेन यूज करते थे। तो प्रोपेन में से हम अपना ई रिमूव करेंगे और इन प्लेस ऑफ ई हम क्या ऐड कर देंगे, ए एल। तो अब जो इसका नाम हो जाएगा वो हो जाएगा प्रोपेनल। प्रोपेनल ये हो गया हमारा एल्डिहाइड्स का nomenclature. इसमें और एग्जाम्पल देखते हैं। अब इसका हम लोग कैसे नेम रखेंगे, तो including this functional group aldehydes हम काउंट करते हैं तो वन टू थ्री फोर, चार carbon है। चार carbon के लिए हम लोग क्या यूज करते थे, विथ सिंगल बॉन्ड ब्यूटेन। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ब्यूटेन। लेकिन जो हमारा रूल था कि हमको ई को रिप्लेस करना है तो ई को हम माइनस कर देंगे, इसकी जगह पे हम रखेंगे ए एल। तो ये क्या हो जाएगा, butanal, B U T A N A L. तो एल्डिहाइड ऐसा फंक्शनल ग्रुप है जो आपके मेन चैन में हमेशा लास्ट में ही आता है। तो इसके लिए आपको नंबरिंग नहीं करनी पड़ती है, वन टू थ्री फोर नहीं करना पड़ता है। आपको बहुत सिंपल सा लॉजिक है, आप आइडेंटिफाई कीजिए कि आपका सी एच ओ ऐड हुआ है, यानी कि फंक्शनल ग्रुप कौन सा है, एल्डिहाइड्स का है, और जो सफिक्स आप यूज़ करेंगे वो ए एल यूज़ करेंगे। मेन जो इसका नाम है उसमें से ई को रिमूव करेंगे और ए एल को ऐड कर देंगे। ये functional group I hope clear है। अब नेक्स्ट ग्रुप है हमारा कीटोन्स। कीटोन्स का जो फॉर्मूला है वो है सी, जो कि हमारा डबल बॉन्ड ओ से कनेक्टेड है, और ये दो हमारा फ्री है जो चैन में आ जाएगा, कहीं भी आ सकता है, ज़रूरी नहीं है कि ये लास्ट में ही आए। और इसका जो हम सफिक्स वर्ड यूज़ करते हैं वो ओ एन ई करते हैं, प्रोनाउंसिएशन लेकिन वन नहीं है, आपका ही ध्यान देंगे। अब इसको समझेंगे कि मान लीजिए हमारा एक कंपाउंड है सी, और यहाँ पे हमने यूज़ कर लिया है, इस पोजीशन पे यूज़ कर लिया हमने इस फंक्शनल ग्रुप को, और यहाँ पे एक और carbon है, तो वैलेंसी सेटिस्फाई करोगे तो ये तीन का हाइड्रोजन यहाँ ऐड कर दोगे, यहाँ पे तो ऑलरेडी सेटिस्फाइड है, और इसके लिए हम फिर यहाँ पे तीन यूज़ कर लेंगे। अब देखो इंक्लूडिंग this functional group हम carbon को काउंट करते हैं, तो carbon कितना है, वन टू थ्री। तो इसका जो, अ, तीन carbon पे हमारा जो नाम होता है विथ सिंगल बॉन्ड वो होता है प्रोपेन। तो यहाँ पे है कि आप ई को जब रिमूव करते हैं, इसमें भी आप रिमूव करेंगे ई को, तो इसकी जगह पे आप ऐड क्या करेंगे, ओ एन ई। तो इस स्पेलिंग से आप ई को रिमूव कीजिए और ओ एन ई को ऐड कीजिए, तो जो वर्ड आपका बनेगा वो हो गया propanone, P R O P A N O N E, propanone. Next compound पे हमने अपने फंक्शनल ग्रुप को यहाँ ऐड किया है। तो अब जब यहाँ ऐड हुआ है तो आप थोड़ा इसको नंबरिंग कीजिए। कहाँ से नंबरिंग करेंगे? जहाँ से ये नज़दीक है। तो जब आप नंबरिंग करेंगे तो ये हो जाएगा first, second, third, fourth, fifth, including this functional group total कितने carbon हो गए? पाँच। तो जब पाँच carbon है और पोजीशन है आपके फंक्शनल ग्रुप की सेकंड पे, तो आप इसको लिखेंगे टू पेंटेन, पेंटेन। लेकिन अब बाई रूल हम क्या करेंगे, ई को रिमूव कर देंगे, तो ई की जगह पे हम क्या यूज करेंगे, ओ एन ई। तो ये हो जाएगा टू पेंटेनॉल, टू पेंटेनॉल। क्यों क्यों हमने ई को हटा दिया? क्योंकि ये हमारा किस फंक्शनल ग्रुप में है, कीटोन्स में। Next functional group, functional group है हमारा कार्बोक्सिलिक एसिड। कार्बोक्सिलिक एसिड का जो फंक्शनल ग्रुप का फॉर्मूला है वो है सी, जो ऑक्सीजन के साथ डबल बॉन्ड से कनेक्टेड है और ओ एच से कनेक्टेड है, और ये आपका फ्री है जो मेन चैन में आएगा। इन शॉर्ट हम ऐसे भी लिख सकते हैं सी ओ ओ एच। तो हम अपने मेन चैन में इसको आइडेंटिफाई करेंगे। इसमें हमको नंबर्स नहीं देना पड़ता है क्योंकि ये भी हमेशा एल्डिहाइड के जैसे क्या होता है, बिल्कुल चैन के एंड में अटैच होगा। अब देखो इसका एक example C H three C H two और यहाँ हमने इसको ऐड कर दिया सी ओ एच, यहाँ पे ओ। तो ये फंक्शनल ग्रुप ना हमको आइडेंटिफाई करना होगा कि ये जो फंक्शनल ग्रुप है ये किसका है, कार्बोक्सिलिक एसिड का है। तो आप जैसे आइडेंटिफिकेशन आप कर लिए कि ये कार्बोक्सिलिक एसिड है, उसके बाद आप फिर इसका नेमिंग करेंगे। नेमिंग के लिए क्या करेंगे, carbon को आप काउंट करेंगे। तो इंक्लूडिंग this one हमारे पास टोटल कितना carbon हो गया, थ्री। तो जब तीन carbon हो गया तो तीन carbon के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं, प्रोपेन, क्योंकि इनके बीच सिंगल बॉन्ड है तो एन। अब यहाँ पे ई को रिमूव करेंगे और इसकी जगह पे हम जो इसका सफिक्स है ओइक एसिड वो ऐड कर देते हैं, ओइक एसिड। तो जब इसको ऐड करोगे तो ये जो वर्ड है ये चेंज होके हो जाएगा प्रोपेनोइक एसिड, प्रोपेनोइक एसिड। बहुत सिंपल है, आपको सिर्फ सफिक्स याद रखना है, उसका फंक्शनल ग्रुप याद रखना है और मेन चैन में इंक्लूडिंग this functional group कितने carbon होते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, propanoic acid. Next functional group है एल्कोहल्स का जो फंक्शनल ग्रुप होता है वो है ओ एच, सिंपल सा फंक्शनल ग्रुप है और इसके लिए जो सफिक्स यूज करेंगे वो हम लोग ओ एल यूज करेंगे। हाँ, इसमें हम लोग को Numerical प्रीफिक्स देना पड़ता है क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि ये आपका एंड में हो, ये मिड ऑफ the चैन भी हो सकता है। जैसे आप देखिए कि एक एग्जाम्पल हम लेते हैं C H three then C H two and then O H. तो यहाँ पे तो ये हमारा लास्ट में ऐड हुआ है तो कोई ज़रूरत नहीं है नंबर देने का, यहाँ पे सीधे देख लेना कि carbon कितना है। तो दो carbon है हमारा, दो carbon है, सिंगल बॉन्ड से है, तो ये एथेन था और इथेन का ई हम रिप्लेस कर देंगे, ई की जगह पे हम ओ एल यूज़ कर देंगे, तो इसका जो नया नाम है ये हो जाएगा एथेनॉल, एथेनॉल। तो लास्ट का ओ एल बताता है कि इसमें हमारा अल्कोहल ऐड है, ये एथेनॉल हो गया। लेकिन जहाँ पे आपका कॉर्नर पे नहीं देगा, मिड ऑफ द कंपाउंड में देता है, उस समय हम क्या करते हैं कि इसका नंबरिंग करते हैं। जैसे मान लो कि हमने एक ले लिया C H three C H C H three और यहाँ पे हमने इसको दे दिया ओ एच। तो यहाँ पे जो हमारा अल्कोहल का ग्रुप है ये तो सेकेंड पोजीशन पे है, और आप ध्यान दीजिए ये आपके मेन चैन से बाहर है, सब्सटीट्यूएंट के जैसा है ना, तो आप इसको कहाँ से करोगे, जहाँ से ये क्लोज है। खैर इस एग्जाम्पल में ये दोनों साइड से क्लोज है, तो हम वन टू थ्री नंबरिंग कर देते हैं। तो आप इसके पोजीशन को पहले बताएंगे। Carbon इसमें कितना हो गया, तीन, तो जहाँ पे तीन Carbon है वहाँ पे हम प्रोपेन यूज़ करते हैं। प्रोपेन के ई को अगर हटा के ओ एल लगाओगे तो प्रोपेनॉल होगा, लेकिन इसके पोजीशन को पहले लिखोगे तो ये क्या हो जाएगा, टू प्रोपेनॉल, टू प्रोपेनॉल, ये हो जाएगा इसका आंसर टू प्रोपेनॉल। तो I hope कि आप लोग को क्लियर हो गया होगा कि हम लोग नेमिंग कैसे करते हैं, क्या-क्या इंपॉर्टेंट रूल्स है। वीडियो अगर अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। Thank you for watching.